नमस्कार दोस्तों, हिंदू धर्मशास्त्र और ज्योतिष शास्त्र में guru pushya yog की विशेष महिमा बताई गई है। पुष्य नक्षत्र यदि गुरुवार को हो तो उसे guru pushya yog कहा जाता है। इसे सुख समृद्धि देने वाला योग बताया गया है। इसके साथ ही जब पुष्य नक्षत्र योग रविवार को हो तो उसे रवि पुष्य योग कहा जाता है। शास्त्रों के मुताबिक साल में गुरु पुष्य और रवि पुष्य योग बहुत कम ही आते हैं। इन पुष्य नक्षत्र में साधना करने से मंत्र सिद्धियां प्राप्त होती है। वहीं खरीदारी करने से घर परिवार में धन धान्य की वृद्धि होती है, शुभता प्राप्त होती है। शास्त्रों में दीपोत्सव पर्व के पहले धनतेरस को खरीदारी करना बेहद शुभ माना जाता है। इस बार धनतेरस का पर्व 29 अक्टूबर को मनाया जाएगा, लेकिन उससे पहले खरीदारी करने का शुभ संयोग लेकर आया है guru pushya nakshatra योग। धनतेरस से पहले 24 अक्टूबर को guru pushya अमृत योग है। इसके साथ ही सर्वार्थ सिद्धि योग और अमृत योग भी 24 अक्टूबर को बन रहा है। इसलिए 24 अक्टूबर की तारीख को बेहद खास माना जा रहा है। इस तारीख में भगवान लक्ष्मी नारायण की उपासना करने से व्यक्ति को उनकी कृपा के साथ साथ धन धान्य की कभी कमी नहीं होगी, जीवन की सभी बाधाएं दूर होगी। कार्तिक मास में बने गुरु पुष्य अमृत योग का लाभ भगवत कृपा पाने का सर्वोत्तम दिन है। इसके साथ ही यदि आप guru pushya yog में खरीदारी करते हैं तो आपको Dipawali के समान फलों की प्राप्ति होगी। आपके जीवन में सुख, शांति, समृद्धि का आवास होगा। दोस्तों, आइए आपको बता दें कि guru pushya yog कितने समय से शुरू होगा और कब तक रहेगा। तो दोस्तों, guru pushya yog 24 अक्टूबर को सुबह छह बजकर पंद्रह मिनट से शुरू होगा और 25 अक्टूबर को सुबह सात बजकर चालीस मिनट पर समाप्त होगा। guru pushya nakshatra योग में करें खरीदारी। खरीदारी का मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर तैंतालीस मिनट से बारह बजकर अट्ठाईस मिनट तक रहेगा। लाभ चौघड़िया दोपहर बारह बजकर पाँच मिनट से एक बजकर उनतीस मिनट तक रहेगा। शुभ चौघड़िया शाम चार बजकर अठारह मिनट से शाम पाँच बजकर बयालीस मिनट तक रहेगा। इस दिन सर्वार्थ सिद्धि योग भी बन रहा है। इस दिन अमृत सिद्धि योग का भी संयोग है। इस दिन अहोई अष्टमी का व्रत पर्व है। इन मुहूर्त में आप खरीदारी करते हैं तो आपके लिए बेहद शुभ होगा। वैसे आप 24 अक्टूबर को राहु काल को छोड़कर पूरे दिन खरीदारी कर सकते हैं। राहु काल दोपहर एक बजकर उनतीस मिनट से दो बजकर चौपन मिनट तक रहेगा। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार पुष्य नक्षत्र 27 नक्षत्रों में सभी का राजा माना जाता है।
इसके स्वामी शनिदेव है और देवता देवगुरु बृहस्पति है। पुष्य नक्षत्र के सभी चार चरण कर्क राशि में स्थित होते हैं, इसलिए इस नक्षत्र की शुभता में चंद्रदेव का भी प्रभाव रहता है। तीन ग्रहों के प्रभाव में रहने से पुष्य नक्षत्र को बेहद खास माना जाता है और जब ये गुरुवार को हो तो इसे बहुत ज़्यादा फलदायी बताया जाता है। Dipawali से पहले गुरु पुष्य योग का संयोग बनना बेहद खास होता है। इस दिन खरीदारी करने से अक्षय पूर्ण की प्राप्ति होती है। इस दिन हमें अपने इष्ट देव के साथ साथ भगवान लक्ष्मी नारायण की भी पूजा करनी आवश्यक होती है। guru pushya nakshatra में किए गए पूजा पाठ दान से विशेष फल की प्राप्ति होती है। इसके साथ ही यदि आप मंत्र सिद्धि प्राप्त करना चाहते हैं तो guru pushya yog किसी वरदान से कम नहीं होता, इसलिए आप इस दिन भगवत आराधना अवश्य करें। 24 अक्टूबर को सर्वार्थ सिद्ध योग और अमृत सिद्ध योग का भी संयोग है। इस दिन अहोई अष्टमी का व्रत भी है। इस दिन माताएं अपने बच्चों के लिए अहोई अष्टमी का व्रत भी रखती है और इस बार का अहोई अष्टमी व्रत भी बेहद खास होगा। इसमें पूजा करने से माताओं की सभी मनोकामनाएं पूर्ण होगी। शास्त्रों के अनुसार कलयुग में guru pushya yog किसी वरदान से कम नहीं है। इस योग में पूजा पाठ और दान करने से व्यक्ति को सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण के समय किए गए दान के समान फल की प्राप्ति होती है। तो दोस्तों, 24 अक्टूबर को बन रहे guru pushya yog, सर्वार्थ सिद्धि योग और अमृत सिद्धि योग का लाभ आपको अवश्य उठाना चाहिए। अतः खूब कीजिए पूजा पाठ आराधना और दान एवं जमकर कीजिए खरीदारी। घर में आएगी सुख शांति और समृद्धि तथा जीवन में नहीं रहेगा अभाव। दोस्तों, आपको कैसी लगी ये जानकारी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए और अच्छी लगे तो सभी के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका शुभ दिन हो।